हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतनी अच्छे तरीके से आप लोग का पढ़ाई भी चल रहा होगा। तो उस पढ़ाई को और भी बेहतर बनाने के लिए हम लोग का नवंबर महीने का असाइनमेंट आ गया है, जिसमें हम लोग कक्षा दसवीं हिंदी का देखने वाले हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं, मरिया प्रथा ने शिव कुमार की ज़िंदगी को किस तरह बदल दिया। तो इसका आंसर आप लोग इस तरीके से लिखेंगे, क्योंकि आप लोग पुस्तक पढ़े हैं, आप लोग पाठ पढ़े हैं तो आप लोग को पता है ना। तो मरिया प्रथा में क्या होता है, एक्चुअल में शिव कुमार क्या होता है, किसान होता है ना। तो उनकी आर्थिक स्थिति ठीक उतनी ठीक नहीं रहता, ठीक है, ठीक है, आप किसान का आप समझ सकते हैं, है ना। तो फिर भी उनको मरिया भात खिलाना पड़ता है। तो इसका आंसर आप लोग इस तरीके से कंप्लीट लिख सकते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर दो, कोठी में धान छलक जाए ये जिंदगी फिर चमक जाए, इस पंक्ति का क्या आशय हम लोग को लिखना है। ठीक है, पचास से पचहत्तर शब्दों में। तो इसका आंसर आप लोग इस लिखेंगे, इस तरीके से लिखेंगे कि उपरोक्त पंक्ति के माध्यम से कवि यह कहना चाहते हैं कि हमें अपने भीतर सकारात्मकता का संचार करें, जिससे हमें प्रेरणा मिले और हम विश्वास के साथ, परिश्रम के साथ आगे बढ़े। ठीक है, इस तरह से कंप्लीट आप लोग पूरा का पूरा लिख लीजिएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री में दो क्वेश्चन हैं, अ और ब। इसमें अ है, बांस के हरे भरे पेड़ और ठूंठ के माध्यम से लेखक प्रभाकर जी क्या कहना चाहते हैं, इसको लिखना है। तो इसका आंसर आप लोग इस तरीके से कंप्लीट लिख सकते हैं। ठीक है, इसमें ब, तानाशाही क्या है, तानाशाह की जीवन शैली कैसे होती है, अपने शब्दों में लिखना है। तो इसका आंसर हम लोग को इस तरीके से लिखना है। तो सबसे पहले तानाशाही किसे कहते हैं ये समझाना पड़ेगा, है ना। तो तानाशाही किसे कहते हैं, जब मनुष्य परिस्थितियों से समझौता नहीं करता, लाभ हानि की परवाह किए बिना केवल अपने विचार को ही प्रधानता देते, तब उसको क्या बोला जाता है, तानाशाही बोला जाता है। ठीक है, और इसमें और समझाना पड़ेगा हम लोग को, है ना, तानाशाही की जीवन शैली कैसी होती है। तो इसमें तानाशाही की जीवन शैली निरंकुश होती है। ठीक है, रावण, हिरण्यकश्यप, हिटलर और स्टालिन ऐसे ही व्यक्तित्व थे जिन्होंने अपने जीवन में समन्वय के लिए कोई स्थान ना था। ठीक है, उनके अपने जीवन में कोई ऐसा नहीं था। ठीक है, क्लियर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर को लिख देखो, इसमें क्या है, एक हम लोग पास पद्यांश दिया हुआ है, इसका हम लोग को व्याख्या करना है। ठीक, तो इसका व्याख्या इस तरीके से करेंगे आप लोग, कंप्लीटली आपके बुक से ही है। ठीक है, तो इसमें देखो कि संदर्भ लिखना पड़ेगा, प्रसंग लिखना पड़ेगा और इसका व्याख्या, फिर लास्ट में इसका विशेष भी लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप तीनों को इसको कंप्लीट लिख सकते हैं। अब देखो फिफ्थ नंबर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इसमें से तो ये फाइनल एग्जाम में आएगा ही आएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में लिखना है। जैसे कि समय का सदुपयोग के बारे में लिख सकते हैं, स्वच्छता अभियान के बारे में लिख सकते हैं, इंटरनेट आज की आवश्यकता के बारे में लिख सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग चाहो तो किसी एक में भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो मैं आप लोग को शो कर रहा हूँ इंटरनेट आज की आवश्यकता के बारे में। ठीक है, इसको आप लोग कम्प्लीटली नोट कर लीजिए, सभी पॉइंट टू पॉइंट आप लोग हेडिंग डालिए। ठीक है, क्योंकि देख सकते हैं शब्द सीमा के हिसाब से आप लोग को कम्प्लीटली इसका लिखना पड़ेगा, साथ ही साथ ये उपसंहार तो होना ज़रूरी है, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे और आपको एक यूजफुल कंटेंट का बेनिफिट मिलती रहे, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो पे।